Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों, आज है 25 जनवरी और आज के इस वीडियो में हम 25 जनवरी से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री PDF और प्रतिदिन के Current Affair का ऑडियो भी मिल सकेगा। यदि आप एनटीपीसी और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों की तैयारी के लिए एक स्पेशल चैनल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है माई एग्ज़ाम, तो इससे भी आप जुड़ सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में राष्ट्रीय बालिका दिवस ये कब मनाया गया है, यानी कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, तो ये भी हाल ही में मनाया गया है 24 जनवरी को। और ये दिवस मनाया क्यों जाता है? तो लड़कियों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूकता और उनके शिक्षा और स्वास्थ्य यानी कि एजुकेशन और हेल्थ के प्रति सोसाइटी में एक मैसेज देने के लिए ये दिवस मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। और इसे मनाए जाने की शुरुआत 2008 में की गई थी बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। अब इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा क्योंकि राष्ट्रीय बालिका दिवस ये तो 24 जनवरी को मनाया जाता है, जो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस है यानी कि इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे, तो ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। यदि हम जनवरी मंथ के कुछ अदर इंपॉर्टेंट डे को डिस्कस करें तो 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की 125वीं जयंती मनाई गई और इसे पराक्रम दिवस के रूप में मनाया गया है। 12 जनवरी को मनाया जाता है नेशनल यूथ डे यानी कि राष्ट्रीय युवा दिवस, जबकि जो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस है ये मनाया जाता है 12 अगस्त को। 10 जनवरी को मनाया गया है वर्ल्ड हिंदी डे यानी कि विश्व हिंदी दिवस, जबकि भारत में जो राष्ट्रीय हिंदी दिवस है ये मनाया जाता है 14 सितंबर को। हाल ही में किस राज्य का प्रसिद्ध तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेला शुरू हुआ है? तो तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेला इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में। और ये जो राष्ट्रीय शिल्प मेला है इसमें हस्तशिल्प यानी कि हाथ से बने हुए प्रोडक्ट्स की प्रदर्शनी लगाई गई है, जैसा कि आप इमेज में देख भी पा रहे हैं। और यही मेला आयोजित किया गया ओडिशा में। आप मैप में देख सकते हैं ओडिशा की लोकेशन, इसकी राजधानी भुवनेश्वर, जो कि आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला शहर बना है। लोकसभा सीटें आती 21, राज्यसभा सीटें आती हैं 10। मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, जिन्हें पेटा इंडिया के द्वारा हीरो टू एनिमल अवार्ड से नवाजा गया है। राज्यपाल है गणेशी लाल। मुख्य न्यायाधीश अभी हाल ही में बनाए गए हैं एस मुरलीधर, सिमलीपाल और भीतरकनिका। ये इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं ओडिशा के। भारत का सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध, जो कि ओडिशा में स्थित है और ये महानदी पर बनाया गया है। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि भारत का पहला फायर पार्क ये स्थापित किया गया है ओडिशा के ही भुवनेश्वर में। इंपॉर्टेंट स्कीम्स की यदि हम बात करें तो ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा मो बस सेवा, मो साइकिल सेवा, मो सरकार, मो परिवार, इसके अलावा जो बलराम और कालिया योजना है ये बेसिकली किसानों के लिए है, और सुनेत्रा स्कीम सुनेत्रा स्कीम के अंतर्गत ओडिशा के नागरिकों को फ्री आई चेकअप की सुविधा प्रोवाइड करा रही थी ओडिशा गवर्नमेंट। हाल ही में जारी किए गए ग्लोबल इंटरनेट स्पीड इंडेक्स में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो देखिए, हाल ही में ओकला के द्वारा ये जो global internet speed index release किया गया, जिसमें कि एक सौ उनतालीस यानी कि 139 कंट्रीज़ के बीच ये सर्वे किया गया, जिसमें टॉप पर रहा है कतर। इसमें अपने देश भारत की रैंकिंग रही है 129। देखिए, जो कतर है ये इंटरनेट स्पीड के मामले में पहले स्थान पर है, मतलब कि कतर में जो मोबाइल स्पीड है ये कितना है, एक सौ अठहत्तर एम बी पी एस। भारत की रैंकिंग 129 है। देखिए, आप अपने मोबाइल में इंटरनेट स्पीड चेक भी कर सकते हैं, डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड आप देख सकते हैं कि भारत इसमें कितने नीचे स्थान पर है। तो यहाँ से आप एक और इम्पॉर्टेंट इंडेक्स याद रख सकते हैं, ब्रॉडबैंड स्पीड इंडेक्स। तो देखिए, एक सौ छिहत्तर कंट्रीज़ के बीच ये जो सर्वे रिलीज़ किया गया, इसमें टॉप पर रहा है थाईलैंड ब्रॉडबैंड स्पीड के मामले में, और एक सौ छिहत्तर कंट्रीज़ में अपने देश भारत की रैंकिंग रही है 65। तो ब्रॉडबैंड स्पीड में यदि देखा जाए तो इंडिया है 65 नंबर पर, और ग्लोबल इंटरनेट स्पीड के मामले में यदि देखा जाए तो इंडिया की रैंकिंग है 129, टॉप पर है कतर। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं कतर के बारे में। आप मैप में देख सकते हैं, ये जो आप छोटा सा हिस्सा देख रहे हैं ये है कतर। इसे आप थोड़ा जूम करके भी देख सकते हैं। तो ये है कतर, इसकी कैपिटल है दोहा, करेंसी है कतरी रियाल। कतर से रिलेटेड एक फैक्ट आप याद रखेंगे, जो कतर है ये कुछ समय पहले ही ओपेक से अलग हो चुका है। ओपेक यानी कि organisation of petroleum exporting countries. इसके अलावा कतर से ही रिलेटेड है एक आगामी खेल प्रतियोगिता। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो फीफा मेंस वर्ल्ड कप है 2022 का, इसे होस्ट करेगा कतर ही। जो इससे नेक्स्ट होगा 2026 का, इसे तीन कंट्री मिलके होस्ट करेंगी, यूएसए, मैक्सिको और कनाडा। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अब इस क्वेश्चन में बात की जा रही है इंडेक्स की, तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि अभी हाल ही में जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, इसमें टॉप पर रहा है जापान, अपने देश भारत की रैंकिंग रही है 85। कतर के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। इंटरनेट स्पीड के मामले में कतर है पहले स्थान पर, अपने देश भारत की रैंकिंग है 129। कुछ समय पहले ही जो ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, इसमें टॉप पर रहा था न्यूजीलैंड, अपने देश भारत की रैंकिंग है 111 यानी कि 111। दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में जो global fire power index release किया गया था, इसमें अमेरिका है टॉप पर, अपने देश भारत की रैंकिंग है चौथी।
हाल ही में दसवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी प्रतियोगिता किसने जीती है? तो ये जीत ली है आईटीबीपी ने। तो आईटीबीपी ने गुलमर्ग में फाइनल में लद्दाख को हरा करके ice hockey association of India की दसवीं नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप जीत ली है। यदि हम बात करें आईटीबीपी की, यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में। हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। इसके डायरेक्टर जनरल तो ये हैं एस एस देसवाल। यहाँ से इम्पोर्टेंट है I H A I यानी कि ice hockey association of India. इसकी स्थापना हुई थी 27 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में। इसके अध्यक्ष हैं के एल कुमार। हाल ही में गणित के प्रतिष्ठित माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार जो कि गणित का प्रतिष्ठित सम्मान है, इसे सम्मानित किए गए हैं भारत के निखिल श्रीवास्तव। इन्हें अमेरिका में सम्मानित किया जाएगा और पुरस्कार के रूप में इन्हें एक लाख अमेरिकी डॉलर प्रदान किए जाएंगे। यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें जो कि कहीं ना कहीं अवार्ड से रिलेटेड है, तो हाल ही में जो भारत के विद्युत मोहन हैं, इन्हें अभी हाल ही में यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा young champion of the earth चुना गया है। गीतांजलि राव जो कि भारतीय मूल की हैं, इन्हें अभी हाल ही में टाइम मैगजीन के द्वारा किड ऑफ द ईयर चुना गया है। ये रहती अमेरिका में है लेकिन ये भारतीय मूल की हैं। यदि हम बात करें कैरोलिना अर्जो की, तो इनका नाम चर्चे में भी रहा है। ये ब्राज़ील की एक प्रसिद्ध मैथमेटिशियन है जिन्हें 2020 के यंग मैथमेटिशियन रामानुज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हाल ही में भारतीय सेना बंगाल की खाड़ी और किस सागर में एक वृहद संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है कवच, ये आयोजित कर रही है? तो ये आयोजित किया जा रहा है बंगाल की खाड़ी और किस सागर में पूछा जा रहा है, तो ये अंडमान सागर में आयोजित किया जा रहा है। और ये जो एक्सरसाइज है जिसका नाम रखा गया है कवच, तो इस कवच एक्सरसाइज में Indian navy, Indian army, Indian air force, इसके अलावा आईसीजी यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड ये भी शामिल होंगे। और यही आयोजित हो रहा है बे ऑफ बंगाल और अंडमान सागर में। तो आप मैप में देख सकते हैं, ये है अपना देश भारत, ये है बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी। इसी बे ऑफ बंगाल में स्थित है भाषण चार द्वीप, जो कि अभी चर्चे में भी रहा था। इसी भाषण चार द्वीप पर जो बांग्लादेश गवर्नमेंट है ये रोहिंग्या शरणार्थियों को शिफ्ट कर रही थी, जिसके कारण ये चर्चे में आया है। तो ये तो है बंगाल की खाड़ी, ये जो आप देख रहे हैं ये है अंडमान सागर। तो इस वाले लोकेशन से आप लोगों को एक स्ट्रेट याद रखना है, स्ट्रेट जिसका हिंदी में मतलब होता है जल डमरू मध्य। अब स्ट्रेट क्या होते हैं मैंने आप लोगों को समझाया भी था। स्ट्रेट कहने का मतलब है कि जहाँ दो भूभाग अलग होते हैं और दो जल भाग मिलते हैं, वहाँ जाकर के स्ट्रेट यानी कि जल डमरू मध्य का निर्माण होता है। तो आप देखेंगे कौन से दो भूभाग अलग हो रहे हैं, मलेशिया और इंडोनेशिया। कौन से दो जल भाग मिल रहे हैं, तो जावा सागर और अंडमान सागर।
अंडमान सागर और जावा सागर का मिलना और इंडोनेशिया और मलेशिया का अलग होना, तब जाकर के यहाँ मलक्का स्ट्रेट का निर्माण हो रहा है। तो ये भी आप याद रखेंगे। आप लोगों के लिए लास्ट ईयर की जो Current Affair की PDF है, जिसमें कि जनवरी 2020 से लेकर के दिसंबर 2020 तक के सेलेक्टेड 1000 Current Affair के क्वेश्चन वन लाइनर फॉर्मेट में कवर कराए गए हैं। इसे आप परचेस कर सकते हैं, जो कि आपके आगामी सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाल ही में अमेरिका के पहले सेकेंड जेंटलमैन ये कौन बने हैं? तो अमेरिका के ये जो पहले सेकेंड जेंटलमैन हैं ये बन गए हैं डगलस एमहॉफ। और ये हैं कौन? तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में अमेरिका की जो उपराष्ट्रपति बनाई गई हैं भारतीय मूल की कमला हैरिस, इन्हीं के ये हस्बैंड हैं डगलस एमहॉफ। अब ये सेकेंड जेंटलमैन, इसका क्या मतलब है? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अमेरिका के जो भी प्रेसिडेंट होते हैं, इनकी जो पत्नी होती है इन्हें क्या कहा जाता है? First lady. प्रेसिडेंट की पत्नी को फर्स्ट लेडी और जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं उनकी पत्नी को कहा जाता है सेकेंड लेडी। लेकिन आप लोगों को ये भी मालूम होगा कि अमेरिकी इतिहास में अब से पहले कोई भी महिला राष्ट्रपति या महिला उपराष्ट्रपति नहीं रही है। तो पहली महिला उपराष्ट्रपति ये तो बनाई गई हैं कमला हैरिस। तो जिस प्रकार से यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट की पत्नी को सेकेंड लेडी कहा जाता है, सेम उसी तरह से अब महिला उपराष्ट्रपति बनी है, मतलब कि इनके जो हस्बैंड होंगे इन्हें सेकेंड जेंटलमैन का टाइटल दिया गया है। कमला हैरिस ये अमेरिका की किस क्रम की उपराष्ट्रपति बनी है? तो ये अमेरिका की उनतालीसवें क्रम की उपराष्ट्रपति बनाई गई हैं। ये भारत के किस राज्य से बिलोंग करती हैं? तमिलनाडु से। इसके अलावा जो बाइडन अमेरिका के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति बने हैं, ये अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं। कमला हैरिस और जो बिडेन, इन दोनों को ही टाइम मैगजीन के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर भी चुना जा चुका है। यदि हम बात करें प्रीतम सिंह की, ये भी भारतीय मूल के हैं, जिन्हें भी हाल ही में सिंगापुर कैबिनेट में पहले विपक्ष के नेता चुना गया, जबकि जो ऋषि सुनक हैं ये ब्रिटेन में भारतीय मूल के वित्त मंत्री भी हैं। पहले Khelo India Zanskar winter sports festival का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये जो पहला Khelo India winter sports festival है, इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया है लद्दाख में। किसके द्वारा किया गया है? खेल मंत्री किरण रिजिजू जी के द्वारा। तो किरण रिजिजू जी के द्वारा जास्का में पहली बार Khelo India Zanskar winter sports and youth festival 2021 का उद्घाटन किया गया है। लद्दाख के उपराज्यपाल कौन है? तो ये हैं आर के माथुर, यानी कि राधा कृष्ण माथुर। देखिए यहाँ बात की जा रही है खेलो इंडिया की, तो जैसे कि आप सभी जानते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स, इसके तीन एडिशन संपन्न हो चुके हैं। पहला एडिशन आयोजित किया गया था दिल्ली में, दूसरा पुणे में, तीसरा गुवाहाटी में, और जो चौथा एडिशन है ये अब आयोजित होने वाला है हरियाणा में। तो ये भी आप याद रखेंगे।
हाल ही में किस संगठन ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट यानी कि ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2021 जारी की है? तो ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ये इसकी सोलहवीं रिस्क रिपोर्ट है जो कि ये बताती है कि दुनिया के सामने फ़िलहाल कौन-कौन से रिस्क यानी कि चुनौतियाँ बनी हुई हैं और यही रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। यदि हम बात करें विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1971 में, हेडक्वार्टर स्थित है कोलोन स्विट्जरलैंड में। इसके अध्यक्ष हैं क्लाउस श्वाब। अब यदि हम अदर संगठन के बारे में डिस्कस करें जो कि कोई ना कोई रिपोर्ट या इंडेक्स रिलीज़ करता है, तो हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा डूइंग बिजनेस इंडेक्स रिलीज़ किया गया, जिसमें टॉप पर रहा था न्यूजीलैंड, अपने देश भारत की रैंकिंग थी 63। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि जो यूनाइटेड नेशन है यानी कि संयुक्त राष्ट्र, इसके द्वारा ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट रिलीज़ किया गया, जिसके अनुसार लगभग 18 मिलियन भारतीय दूसरे देशों में रह रहे हैं प्रवासी बनकर के। डब्ल्यू ई एफ के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। यदि हम बात करें रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर की, तो देखिए इसके द्वारा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स ये रिलीज़ किया जाता है और ये जो world press freedom index release किया गया था, इसके अनुसार टॉप पर रहा था नॉर्वे, अपने देश भारत की रैंकिंग थी 142। ध्यान रहे ये 2020 का इंडेक्स था जो कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने रिलीज़ किया था। हाल ही में उत्तराखंड की एक दिन की मुख्यमंत्री कौन बनी है? तो उत्तराखंड की एक दिन की मुख्यमंत्री ये बन गई हैं हरिद्वार की सृष्टि गोस्वामी। जैसा कि आप सभी जानते हैं 24 जनवरी को मनाया गया है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। इसी के मौके पर इन्हें एक दिन की मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है। यदि हम बात करें उत्तराखंड की, तो देखिए उत्तराखंड में स्थित है ऋषिकेश, जहां भारत का पहला ग्लास ब्रिज स्थापित किया गया है, जबकि पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज ये स्थापित किया गया है बिहार के नालंदा जिले में। इसके अलावा कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि जो मनरेगा योजना है, इसके तहत जो 100 दिन का रोजगार दिया जाता था ग्रामीणों को, ये अब उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा बढ़ा करके 150 दिन कर दिया गया है। अब यदि हम ऑप्शन में लिखे अदर लड़कियों के नामों के बारे में डिस्कस करें जो कि किसी न किसी राज्य से बिलोंग करती हैं और बीते कुछ समय में चर्चे में रही हैं। यदि हम बात करें एम नेत्रा की, तो ये बिलोंग करती है तमिलनाडु से। इनके बारे में मैंने आप लोगों को बताया भी था। देखिए इनके जो पिताजी हैं, इनका सैलून का काम है और इन्होंने मतलब कि इनके पिताजी ने एम नेत्रा की पढ़ाई के लिए 5 लाख रुपए सेव किए थे, लेकिन जो एम नेत्रा है इन्होंने कोरोना काल में लोगों की हेल्प करने के लिए अपने पिताजी को कन्विंस किया कि वे 5 लाख रुपए लोगों की हेल्प करने में लगा दें, जिसके कारण इन्हें यूनाइटेड नेशन के द्वारा goodwill ambassador to the poor appoint किया गया था। राजेंद्र आर्या ये भी हाल ही में भारत की सबसे युवा मेयर बनी है। केरल की राजधानी तिरुअनंतपुरम में इनकी उम्र है 21 साल। यदि हम बात करें खुशी चिंदलिया की, जो कि बिलोंग करती हैं राजस्थान से, इन्हें भी हाल ही में यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा भारत में ग्रीन एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है।
कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था, इसका राइट आंसर था अमेरिका। इसमें अपने देश भारत की रैंकिंग रही है चौथी। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये कहाँ बनेगा? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.